मैं doctor Manju Meena M S girls college Bikaner department of political science. आज का अपना टॉपिक है कार्ल मार्क्स। कार्ल मार्क्स को हम वैज्ञानिक समाजवाद का प्रवर्तक जो है मानते हैं। कार्ल मार्क्स का नाम आप लोगों ने सुना होगा, जिन्होंने यह नारा दिया था कि विश्व के मजदूरों तुम एक हो जाओ, तुम्हारे पास बेड़ियों को खोने के अतिरिक्त कुछ भी नहीं है। और कार्ल मार्क्स ही ऐसे विचारक हैं जिन्होंने श्रमिकों की शासन व्यवस्था को स्थापित करने की बात कही। और कार्ल मार्क्स का यह मानना था कि उत्पादन के जो साधन हैं उनके ऊपर पूंजीपतियों का अधिकार नहीं होना चाहिए। पूंजीपति के हाथ में उत्पादन के साधन जो है नहीं होने चाहिए। और उत्पादन के साधन से मतलब आप लोग समझते होंगे उत्पादन के साधन कौन-कौन से होते हैं? भूमि, श्रम, पूंजी, उद्यम और साहस। और ये साधन जो है यह मार्क्स के अनुसार जो है पूंजीपतियों के पास में नहीं होने चाहिए। तो मार्क्स जो है उन्होंने समाजवाद को स्थापित करने के संबंध में अपने विचार जो है प्रस्तुत किए और इसीलिए उनको वैज्ञानिक समाजवादी के नाम से संबोधित किया जाता है। और मार्क्स ने अपने विचारों को वैज्ञानिक इसलिए कहा क्योंकि उन्होंने विज्ञान की भांति समाज का जो स्वरूप है और उसका जो विकास है उसके नियमों की खोज करने का प्रयास जो है वह किया। उन्होंने सिर्फ नियमों की खोज ही नहीं की, बल्कि उन्होंने यह भी पता लगाने का प्रयास किया कि समाज में परिवर्तन क्यों होते हैं और भविष्य में ये जो परिवर्तन है यह किस किस प्रकार के होंगे और किस किस दिशा में जो है यह जाएँगे। तो मार्क्स का स्थान जो है अपने पाश्चात्य राजनीतिक चिंतकों में जो है महत्वपूर्ण माना जाता है और इसी कारण से हम इनका जो है अध्ययन करते हैं, इनके विचारों का जो है अध्ययन करते हैं। मार्क्स मूलतः जर्मनी से संबंधित थे। इनका प्रारंभिक जीवन और शिक्षा दीक्षा जो है जर्मनी में हुई, लेकिन इनको प्रसा, फ्रांस, बेल्जियम यहाँ पर जाने का जो है अवसर प्राप्त हुआ और इनको फ्रांस में कई जो है विचारकों से मिलने का अवसर भी प्राप्त हुआ। तो मार्क्स ने जो अपने समाजवादी विचार दिए हैं, उनके ऊपर किन किन व्यक्तियों का प्रभाव पड़ा और जिसकी वजह से मार्क्स के विचार जो है समाजवादी विचार के रूप में जो है हमारे सामने जो है आते हैं। तो हमें यह देखना है कि मार्क्स किन किन के विचारों से प्रभावित थे और जिनके विचारों से प्रभावित होकर के मार्क्स ने जो है अपने समाजवादी विचार जो है वह प्रस्तुत किए। जैसा कि पहले भी मैंने आप लोगों को बताया है कि प्रत्येक विचारक जो है अपने अपने समय की परिस्थितियों से प्रभावित होता है, उसे अपने समय की जो परिस्थितियाँ हैं वह प्रभावित करती हैं। तो मार्क्स के जो विचार हैं उन विचारों का स्रोत जो है वह क्या था? साधारणतः मार्क्स के संबंध में ये कहा जाता है कि मार्क्स जो है वैज्ञानिक समाजवाद के जनक हैं, लेकिन उनकी जो विचारधारा है वह मौलिक नहीं मानी जाती है, क्योंकि मार्क्स से पहले भी समाजवाद से संबंधित विचार जो है वह प्रस्तुत किए जा चुके थे, लेकिन उनको जो है काल्पनिक माना जा रहा था, उनको व्यवहारिक और वास्तविक बनाने का कार्य जो है मार्क्स के द्वारा जो है किया गया। तो मार्क्स के विचारों पर सबसे बड़ा प्रभाव जो है या मार्क्स के विचारों का सबसे पहला स्रोत जो हम मानते हैं वह है हीगल। हीगल से मार्क्स जो है अत्यधिक प्रभावित था। हीगल का जो द्वंद्ववाद है, हीगल ने अपना जो द्वंद्ववाद प्रस्तुत किया वह प्रकृति के संबंध में प्रस्तुत किया। आध्यात्मिक क्षेत्र में उन्होंने अपना जो है द्वंद्ववाद जो है प्रस्तुत किया, लेकिन मार्क्स जो है भौतिकवादी है और इसीलिए उसने अपने द्वंद्ववाद को भौतिक तत्वों के संबंध में प्रस्तुत किया। और इसीलिए कहा भी जाता है कि हीगल का जो द्वंद्ववाद है वह सिर के बल खड़ा था और मार्क्स ने उसे पैरों के बल खड़ा कर दिया। तो हीगल की जो द्वंद्वात्मक पद्धति है उसने मार्क्स को सबसे अधिक प्रभावित किया, क्योंकि हीगल की दृष्टि में मतलब कि मनुष्य का जो इतिहास है, उसका जो विकास क्रम है, उसको द्वंद्ववाद के आधार पर समझने की कोशिश की गई। और हीगल की भांति ही मार्क्स ने भी ये स्वीकार किया कि ऐतिहासिक विकास की जो प्रक्रिया है हम जैसा कि मानव विकास के संबंध में जब अध्ययन करते हैं तो हम ये देखते हैं कि किस तरीके से जो है मानव अस्तित्व में आया, उसने जो है अग्नि का आविष्कार किया, उसने पहिए का आविष्कार किया, उसने जो है कृषि करना शुरू किया, उसने पशुपालन मतलब का व्यवसाय जो है अपनाया। तो ये जो विकास की प्रक्रिया है, तो इस विकास की प्रक्रिया के संबंध में मार्क्स ने ये स्वीकार किया कि यह प्रक्रिया जो है द्वंद्ववाद का परिणाम स्वरूप ही है और उसी कारण से मानव का जो है आर्थिक विकास जो है उसी के आधार पर हुआ है। तो मार्क्स का ये विश्वास था कि सामाजिक इतिहास की जो चरम परिणति है, विकास की जो चरम परिणति है, वह सर्वहारा वर्ग, सर्वहारा वर्ग अर्थात श्रमिकों का वर्ग जो है उसके उत्थान के रूप में हुई है। और ये जो वर्ग है इसका समाज में जो है महत्वपूर्ण स्थान है। तो हीगल का जो दर्शन है उसकी प्रेरक शक्ति जो है आध्यात्मिक सिद्धांत है और उसके आधार पर उसने जो है अपने विचार जो है प्रस्तुत करने का प्रयास किया। लेकिन मार्क्स का जो दर्शन है उसकी स्वयं विकासशील जो है तत्व जो है स्वयं विकासशील उत्पादनशील शक्तियाँ हैं और जो अपने आप को आर्थिक वितरण के या आर्थिक बंटवारे के बुनियादी ढंगों में तथा उससे संबंधित जो सामाजिक वर्ग हैं उसके रूप में जो है उसको व्यक्त करती हैं। तो हीगल का जो विचार है, मूलतः जो उसका द्वंद्ववादी जो विचार है, उसने मार्क्स को बहुत अधिक प्रभावित किया और उसी के आधार पर मार्क्स ने अपने विचार जो है वह प्रस्तुत किए। दूसरा जो स्रोत है जिसने कि मार्क्स को अत्यधिक प्रभावित किया वह ब्रिटिश अर्थशास्त्रियों का जो चिंतन है, उसने मार्क्स को बहुत अधिक प्रभावित किया। मतलब कि मार्क्स ने ब्रिटिश जो विचारक हैं, अर्थशास्त्री हैं, जिनमें हम एडम स्मिथ का नाम लेते हैं, रिकार्डो जो है, इन्होंने जो श्रम आधारित मूल्य सिद्धांत दिया और जो अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत दिया, उसने मार्क्स को बहुत अधिक प्रभावित किया। मतलब एडम स्मिथ और रिकार्डो ने तो ये दोनों ही सिद्धांत जो है पूंजीपतियों के हित में प्रतिपादित किए थे, लेकिन मार्क्स ने उनका प्रयोग जो है, इन दोनों ही सिद्धांतों का प्रयोग जो है श्रमिकों के हित में किया, न कि पूंजीपतियों के हित में। और उन्होंने पूंजीपतियों द्वारा किए जाने वाले शोषण का जो है वह पर्दाफाश किया, क्योंकि मूलतः जो है मार्क्स जो है श्रमिकों का हितैषी था, श्रमिकों के हितों की रक्षा करने वाला था और इसीलिए वो ये चाहता था कि पूंजीपतियों के शोषण से हम श्रमिक वर्ग को किस तरीके से मुक्त कर सकते हैं। तीसरा जो विचार जिसने मार्क्स को प्रभावित किया या विचारों का जो है स्रोत बना, वह फ्रेंच समाजवादियों का चिंतन, जिसने कि मार्क्स को बहुत अधिक जो है प्रभावित किया। और उसमें हम मुख्यतः जो है सेंट साइमन जो है, चार्ल्स फोरियर जो है, इन चिंतकों का जो है उल्लेख करते हैं, क्योंकि इन्होंने उत्पादन के साधनों का जो स्वामित्व है और श्रमिकों का उत्थान और उनका शोषण करने वाले वर्ग के विनाश का जो सिद्धांत है, साथ ही साथ में वर्ग विहीन समाज की स्थापना का जो विचार है, ये सारे के सारे विचार जो है फ्रांसीसी चिंतकों के थे और इन्होंने मार्क्स को बहुत अधिक प्रभावित किया। और इनका ये मानना था कि पूंजीपति जो हैं या पूंजीपति जो शासन व्यवस्था है उसकी वजह से जो है श्रमिकों का जो है शोषण हो रहा है या पूंजीपतियों की वजह से जो है श्रमिकों का जो है शोषण हो रहा है। तो इन्होंने ये बताया कि उत्पादन के जितने भी साधन हैं उनके ऊपर श्रमिकों का जो है स्वामित्व होना चाहिए, उनका अधिकार होना चाहिए और हम किस तरीके से जो है श्रमिकों का उत्थान या कल्याण कर सकते हैं, उनको किस तरीके से जो है शोषण से मुक्त कर सकते हैं और वर्ग विहीन समाज का जो विचार है जिसमें किसी भी वर्ग का अस्तित्व नहीं हो, सभी जो है बराबर हो, ऐसी जो स्थिति है। क्योंकि मार्क्स ने अपना जो सिद्धांत दिया है, ऐतिहासिक भौतिकवाद का जो सिद्धांत है कि इतिहास का जो विकास है उसमें हमेशा से ही दो वर्गों का जो है अस्तित्व रहा है या दो वर्ग जो है विद्यमान रहे हैं, जिसमें एक जो है उत्पादक वर्ग और दूसरा जो है श्रमिक वर्ग, मतलब कि पूंजीपति वर्ग और श्रमिक वर्ग। इनके नाम जो है हर काल में अलग-अलग रहे हैं। कहीं पर हमें इन्हें जमींदार वर्ग और हम कृषक वर्ग कह सकते हैं, कहीं पर हम स्वामी वर्ग और सेवक वर्ग इनको संबोधित कर सकते हैं और कहीं पर पूंजीपति और श्रमिक वर्ग के नाम से हम इनको जान सकते हैं। लेकिन मार्क्स ये मानता है कि समाज में हमेशा से ही दो वर्गों का अस्तित्व रहा है, एक जो है शोषक वर्ग और दूसरा जो है शोषित वर्ग। तो इस शोषित वर्ग को हम किस तरीके से शोषण से मुक्त कर सकते हैं, ये जो विचार है, ये विचार मार्क्स के द्वारा जो है फ्रेंच समाजवादियों के द्वारा ही ग्रहण किया गया था। फोर्थ जो पॉइंट है या फोर्थ जो स्रोत है या विचार है जिसने कि मार्क्स को बहुत अधिक प्रभावित किया, वह था उस समय की जो आर्थिक परिस्थितियाँ थी, उसने मार्क्स को बहुत अधिक प्रभावित किया। मतलब कि ऐसा कहा जाता है कि उस समय जो उदारवादी विचार उभर कर के आ रहे थे, वह विचार जो है पूंजीवादी वर्ग का आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक दर्शन था। और मार्क्सवाद जो है वह जो है मजदूरों और मेहनत करने वाले वर्गों का दर्शन था। क्योंकि ब्रिटेन में जो औद्योगिक क्रांति हुई, उस औद्योगिक क्रांति ने पूंजीवादी जो उद्योग हैं उनकी प्रगति ने यूरोप में एक नए वर्ग को जो है जन्म दे दिया था, और ये वर्ग था मजदूर वर्ग, जिसकी दशा जो है इतनी अधिक दर्दनाक थी, इतनी ज़्यादा ख़राब थी कि वह अपनी जो दैनिक जो आवश्यकता है उनकी पूर्ति भी वह नहीं कर पा रहा था। जैसा कि मैंने आप लोगों को सेकंड पेपर में ये बताया था, जिसमें कि इंटरनेशनल रिलेशन जो है, अंतर्राष्ट्रीय संबंध वाला जो अपना पेपर है, उसमें जब मैंने आप लोगों को शीत युद्ध बताया था, तब मैंने आप लोगों को ये बताया था कि साम्यवाद और पूंजीवाद ये दो जो विचारधाराएँ हैं, ये दोनों विचारधाराएँ एक दूसरे से अलग और एक दूसरे से विरोधी विचारधारा है। क्योंकि साम्यवादी जो विचारधारा है वह समाज में आर्थिक समानता को स्थापित करना चाहती है और उसमें उत्पादन के जो साधन हैं उन पर राज्य का स्वामित्व होता है। और पूंजीवादी जो विचारधारा है उसमें उत्पादन के साधनों पर पूंजीपतियों का स्वामित्व होता है और इसीलिए उससे होने वाला लाभ जो है वो पूंजीपतियों के पास जाता है और श्रमिकों को सिर्फ अपने श्रम का मूल्य मिलता है। तो पूंजीपति वर्ग जो है वह श्रमिकों द्वारा उत्पन्न किए गए अतिरिक्त मूल्य से और अधिक पूंजीवान बन जाता है और श्रमिक जो है वह अपनी पहले जैसी स्थिति में ही रहता है। तो उस समय जो है इंग्लैंड में जो औद्योगिक क्रांति हुई, और उस औद्योगिक क्रांति के परिणाम स्वरूप जो है वहाँ पर जो एक वर्ग उत्पन्न हुआ, श्रमिक वर्ग या मजदूर वर्ग जो है, जिसकी स्थिति जो है बहुत ज़्यादा ख़राब थी। और उसी समय जो है मार्क्स के द्वारा जो है विश्व के मजदूरों एक हो जाओ को जो है नारा दिया गया। तो उस समय यह समझा जा रहा था कि ब्रिटेन जो है, जहाँ पर कि सबसे पहले औद्योगिक क्रांति हुई, जहाँ पर कि उद्योग धंधे जो है स्थापित किए गए, कल कारखाने जो है लगाए गए, तो जहाँ पर उद्योग धंधे हैं, जहाँ पर कल कारखाने हैं, वहीं पर सबसे ज़्यादा श्रमिक होंगे और श्रमिक जहाँ पर होंगे वहीं जो है साम्यवादी क्रांति होगी, वहीं पर जो है साम्यवादी शासन व्यवस्था स्थापित होगी। लेकिन ब्रिटेन ने श्रमिकों के अंदर जो विद्रोह था या असंतोष था उसको समय पर भांप लिया और उन्होंने तुरंत फुरत जो है श्रमिकों के हित में बहुत सारे जो है कानून पारित करवा दिए, श्रमिकों की दशा को सुधारने के लिए, उनके असंतोष को दबाने के लिए। और उसका परिणाम क्या हुआ, जो साम्यवादी क्रांति ब्रिटेन में होनी चाहिए थी वो ब्रिटेन में नहीं होकर के कहाँ होती है, सोवियत संघ में, जो कि एक कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था वाला राष्ट्र था, जहाँ पर कि साम्यवादी शासन व्यवस्था को स्थापित किया जाता है। और ब्रिटेन जो है श्रमिकों के असंतोष को दबाने में सफल रहते हैं और इस कारण से वहाँ पर जो है साम्यवादी शासन व्यवस्था स्थापित नहीं हो पाती है। तो मार्क्स ने जो वैज्ञानिक समाजवाद का जो विचार प्रस्तुत किया या समाजवाद का जो विचार प्रस्तुत किया, उसमें इन स्रोतों की जो है महत्वपूर्ण भूमिका रही है, जिसने उसके विचारों को बहुत अधिक जो है प्रभावित किया है। धन्यवाद।